देखिए, अब जहाँ तक सीएम पोर्टल पर शिकायत का संबंध है, अभी तक मुझे ये शिकायत मुझे अभी नहीं मिली है और जो मेरी जानकारी है, हमारे ज़िले में कोई मशीन अवैध रूप से नहीं चल रही है। फिर भी इसकी आकस्मिक जांच की जाएगी। अगर कोई भी मशीन अवैध रूप से चलती पाई जाती है तो उसको हम जड़ समेत उसको हम उखाड़ लेंगे या उसके पार्ट को अपने कब्जे में ले लेंगे और किसी भी दशा में, जिससे वो किसी भी दशा में दोबारा न चला सके वो।
देखिए, जनपद रामपुर के अंदर वन विभाग ने एक लाइसेंस जारी कर रखे हैं, लेकिन उसके अतिरिक्त करीब 40 आरा मशीनें ऐसी हैं जो बिल्कुल अवैध रूप से रामपुर के अंदर वन विभाग के अधिकारियों द्वारा, खासतौर से रेंज अफसर द्वारा साठ गांठ कर रिश्वत लेकर चलवाई जा रही हैं। तो उसके विरोध में आज आरा मशीन वेलफेयर एसोसिएशन की एक मीटिंग का आयोजन किया गया था, जिसका मैं अध्यक्ष हूं। और उस मीटिंग के अंदर ये तय हुआ है, लोगों ने ये कहा है कि यदि आप अवैध रूप से पैसे लेकर मशीनें चलवा रहे हैं तो आपको लाइसेंस जारी करने की क्या ज़रूरत है, फिर आप पैसे लेकर ही मशीनों को चलवा लीजिए। तो अगर एक हफ्ते के अंदर अवैध आरा मशीनों को वन विभाग की ओर से बंद नहीं कराया गया तो तमाम लाइसेंस होल्डर जो हैं अपने लाइसेंसों की प्रतियां जलाएंगे और सरकार को ये बताने की कोशिश करेंगे कि यदि आपके अफसर खुलेआम रिश्वत लेकर मशीनों को चलवाएंगे तो फिर लाइसेंस जारी करने की सरकार को कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शहर के किसी भी मुख्य चौराहे पर खड़े होंगे और वहां पे हम सरकार द्वारा जारी वन विभाग की तरफ से जो जारी किया गया लाइसेंस उसकी प्रतियों को हम जलाएंगे, अगर ये मशीनें एक हफ्ते के अंदर बंद नहीं होती हैं तो।
कहाँ जलाएंगे आप लोग? डीएम रामपुर से बात हुई आपकी?
हमने मुख्यमंत्री पोर्टल पे भी कंप्लेंट की है, जिलाधिकारी को भी कंप्लेंट भेजी है और साथ ही डीएफओ साहब को भी पूरे मामले से अवगत करा चुके हैं हम।
किसी ने भरोसा दिया आपको?
डीएफओ साहब ने कहा है कि जो मेरे संज्ञान में नहीं है जो आरा मशीनें चल रही हैं, लेकिन हमने उनको सूची उपलब्ध कराई है कि कहां कहां पे अवैध आरा मशीनें चल रही हैं और आपके अफसर क्या साठ गांठ करके मशीनें चलवा रहे हैं। हमने उन अफसरों के नाम भी पेश किए हैं उनको और उन्होंने आश्वासन दिया है कि मैं इन मशीनों को बंद कराऊंगा। यदि एक हफ्ते में बंद नहीं होती हैं तो हम लोग लाइसेंसों की प्रतियां जलाएंगे।